अनहद नाद, ओंकार, ईश्वर का वाचक नाम। ओम भारतीय संस्कृति की पहचान है, ओम सनातन परंपरा की पहचान है। ओम को ईश्वर का नाम कहा गया है, ईश्वर का स्वरूप कहा गया है। और ऐसे में आधुनिक विज्ञान की तरफ से कोई खोज सामने आती है ओम से जुड़ी हुई, तो इससे सबका आनंदित होना बहुत ही स्वाभाविक बात दिखाई पड़ती है। आधुनिक विज्ञान की दिशा में हो रही कई खोजों का संबंध प्राचीन भारतीय और पौराणिक इतिहास में उल्लेखित खगोलीय और वैज्ञानिक ज्ञान परंपरा से जुड़ा हुआ है। NASA ने दरअसल एक साउंड ढूंढा है, एक आवाज ढूंढी है और इसे अनहद नाद या ओंकार से जुड़ी हुई आवाज माना जा रहा है। सबसे पहले ये आवाज सुनिए। दरअसल ओम की ये जो आवाज़ आप सुन रहे हैं, ये NASA ने वैज्ञानिक खोज के तौर पर सामने रखी है, लेकिन कई ऐसे साधु संत रहे हैं, कई ऐसे ज्ञानी रहे हैं भारत भूमि के जो इस अनहद नाद की बात करते रहे हुए। वर्तमान दौर में भी इसके विषय में चर्चा की जाती है, चाहे वो हम बात करें अनहद नाद की आज के दौर में बात करने वाले स्वामी गंगाराम जी की, या फिर इससे पहले ओशो रजनीश हों, या ऐसे बहुत से तमाम ज्ञानी रहे हैं जिन्होंने अनहद नाद के बारे में काफ़ी कुछ लिखा है, काफ़ी कुछ कहा है। खुद आचार्य श्री राम शर्मा ने इसके ऊपर एक बड़ी पुस्तक भी लिखी है। तो अनहद नाद का या ओंकार की ध्वनि का बड़ा महत्व रहा है और ऐसा कहा जाता है कि ये ध्वनि जो है आज भी सृष्टि में घूमती है। इस ध्वनि को सुनना ही ध्यान की अंतिम स्थिति को माना जाता है। ये आध्यात्मिक बात। अब जरा विज्ञान की तरफ आते हैं। आइंस्टीन के सापेक्षतावाद की खोज से पहले जब टाइम डायलेशन और समय की गुत्थियों को लेकर किसी के पास कोई व्यापक समझ नहीं थी, उसमें काफी पहले भारतीय वैदिक धर्म ग्रंथों में इस बात का जिक्र कर दिया गया था कि भगवान ब्रह्मा का एक दिन पृथ्वी के 8.6 अरब सालों के बराबर है। इसमें टाइम डायलेशन जैसे सिर चकरा देने वाले तथ्य का जिक्र हमें मिलता है। प्राचीन वैदिक साहित्य और उसका आज के आधुनिक विज्ञान के साथ काफी गहरा संबंध है। आपको पता होगा कि बोधायन ने किस तरह से गुरुत्वाकर्षण की बात कही थी, या इसके बारे में काफ़ी जानकारियां मिलती हैं कि किस तरह हमारे प्राचीन ग्रंथों में, स्क्रिप्चर्स में आपको आधुनिक विज्ञान से जुड़ी हुई कई चीज़ें मिलती हैं। और बोधायन की जब मैं बात कर रहा हूं तो पाइथागोरस प्रमेय जिसको कहते हैं, उसको बोधायन प्रमेय, उससे काफ़ी पहले भारतीय ग्रंथों में उसका जिक्र मिलता है। गणित को लेकर आर्यभट्ट का काम जो है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। वराहमिहिर के कार्य को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसे कई नाम हैं, ऐसे कई वैज्ञानिक रहे हैं बीते समय के जिन्होंने भारत में कई प्रयोग किए थे, जिनका साक्ष्य अब भी स्क्रिप्चर्स में मिलता है। और जब वर्तमान विज्ञान उसी दिशा में बढ़ता है या वैसी ही कोई चीज सामने रखता है तो इस बात को बल मिलता है कि भारत का ज्ञान विज्ञान वैदिक संस्कृति बहुत समृद्ध थी एक समय पर।
पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर अंतरिक्ष की ध्वनि का एक वीडियो खूब वायरल हो रहा है। इसमें 200 मिलियन प्रकाश वर्ष द्वारा पर्सियस गैलेक्सी के black hole की आवाज का एक वीडियो रिलीज किया गया है। इस वीडियो में black hole Om की तरह ध्वनि करता सुनाई दे रहा है। एक बार फिर इस आवाज को सुनिए। स्पेस का ज्यादातर भाग निर्वात वैक्यूम है, ऐसे में उसमें ध्वनि तरंगे यात्रा नहीं कर पाती हैं। इस कारण black hole की आवाज को रिकॉर्ड करना काफी मुश्किल काम है। हालांकि गैलेक्सी क्लस्टर में काफी ज्यादा गैस होने के कारण NASA को इस black hole की आवाज को रिकॉर्ड करने में मदद मिली। असल में इस क्लिप को NASA की एक टीम ने ट्विटर पर 22 अगस्त को साझा किया था। NASA ने एक ऑडियो क्लिप जारी किया और दावा किया कि यह आवाज पृथ्वी से सैकड़ों प्रकाश वर्ष दूर स्थित black hole से निकल रही है। black hole की आवाज कैप्चर करना अपने आप में एक वैज्ञानिक चमत्कार से कम नहीं है। NASA एक्सोप्लैनेट ने चंद सेकंड का यह ऑडियो क्लिप अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर शेयर किया और कहा कि यह धारणा गलत है कि अंतरिक्ष में कोई ध्वनि नहीं है। हालांकि कुछ लोगों को इस ध्वनि में Om की आवाज सुनाई दे रही है और भारत में तो एक खासी चर्चा का विषय बन गया, क्योंकि जैसे ही आप इस आवाज को सुनते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आपको बिल्कुल ओंकार की ध्वनि सुनाई देती है। NASA ने 34 सेकंड का क्लिप ट्विटर पर साझा करते हुए लिखा, यह धारणा गलत है कि अंतरिक्ष में कोई ध्वनि नहीं है, क्योंकि आकाशगंगा खाली है, जिससे ध्वनि तरंगों को यात्रा करने का कोई रास्ता नहीं मिलता है। एक गैलेक्सी क्लस्टर में इतनी गैस है कि हमने वास्तविक ध्वनि को पकड़ लिया है। यहां एक black hole की एम्पलीफाइड और अन्य डेटा के साथ मिक्स करके बनाई गई ध्वनि है। black hole से निकल रही आवाज एक कंपन की तरह सुनाई देती है। black hole की आवाज जारी होने के बाद ट्विटर पर कई लोग दावा कर रहे हैं कि इसकी आवाज हूबहू Om की ध्वनि की तरह है। इसको लेकर आईपीएस संदीप मित्तल ने भी ट्वीट किया, इस ध्वनि को हमारे ऋषियों ने Om का नाम दिया है, ब्रह्मांड का आदि और अंत सब Om है, इसके नाद में प्रलय को आमंत्रित करने की क्षमता है और ब्रह्मांड की किसी भी अन्य वस्तु, प्राणी, ग्रह आदि से अधिक प्रभावशाली है। हम कहें तो अंधविश्वास, NASA कहे तो विज्ञान। तो यहाँ पर ये कहना चाह रहे थे कि किस तरीके से आधुनिक विज्ञान जब कोई बात कहता है तो उसको वैज्ञानिक खोज माना जाता है, लेकिन यही चीज़ जब स्क्रिप्चर्स में होती है या फिर हमारे धर्म ग्रंथों में मिलती है तो उसको अंधविश्वास की श्रेणी में रख दिया जाता है, जो कि सचमुच में गलत भी है। क्योंकि यदि आप वेदों को पढ़ते हैं, सचमुच में स्क्रिप्चर्स को पढ़ते हैं या पुरातन साहित्य को पढ़ते हैं तो आप पाते हैं कि उसमें कई वैज्ञानिक मत मिलते हैं। Amar Ujala डॉट कॉम पर आप हमारा एक ब्लॉग है उसको भी पढ़ सकते हैं, जिसमें हमने भारत और वैदिक संस्कृति की बात की है और हम बताते हैं उसमें कि किस तरीके से भारत और वैदिक संस्कृति का ज्ञान विज्ञान का एक पुराना कनेक्शन रहा है और भारतीय वैदिक संस्कृति पूरी तरह से ज्ञान विज्ञान आधारित थी। वहाँ पर सिर्फ इस तरह की बातें नहीं थी कि पूजा पाठ या तंत्र मंत्र तक ये चीज़ें सीमित हैं, इनके असली मायने कुछ और थे। और धीरे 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 समय के अंतराल के साथ में जब पढ़ाई लिखाई की वो परंपरा समाप्त होती चली गई, इन चीज़ों के असली महत्व कम होते चले गए, तो ये बात सही भी है कि वो बहुत छोटी छोटी गतिविधियों तक सीमित रह गई या मान्यता तक सीमित रह गई, जबकि अगर उनके मूल उद्गम को जाने समझे तो हम पाएंगे कि वो पूरी तरह से वैज्ञानिक हैं और विज्ञान की ये परंपरा सनातन परंपरा में, भारतीय परंपरा में बहुत पुरानी रही है, हजारों साल पुरानी रही है। गौरतलब है कि हिंदू पौराणिक मान्यताओं के अनुसार Om शब्द आध्यात्मिकता का प्रतीक है। ये गीता में इसे ईश्वर का वाचक नाम भी कहा गया है। ये पूरे ब्रह्मांड को एक सिरे से बांधे रखता है। इसमें भूत, वर्तमान और भविष्य तीनों समाहित है। यह आध्यात्मिक ज्ञान के अनुभव को आमंत्रित करता है। यह ब्रह्मांड की ध्वनि है। हमारे वैदिक धर्म ग्रंथों में विज्ञान की जटिल से जटिल गुत्थियों को रूपक अंदाज में काफ़ी सटीक ढंग से समझाया गया है। इन खोजों के कई सांकेतिक और गहरे अर्थ हैं। हालांकि इतिहास के कई सोपानों पर इन खोजों का आर्ष स्वरूप अपभ्रंश हुआ है। ऐसे में जो चीजें जैसी थीं उनका एक भ्रष्ट स्वरूप आज हमारे सामने, ये कहना गलत नहीं होगा। वैदिक साहित्य में उन्नत वैज्ञानिक तकनीकों का जिक्र हमें मिलता है। ऐसे में कई विशेषज्ञ इस बात का दावा करते हैं कि आधुनिक विज्ञान के सिद्धांत, आविष्कार और अवधारणाएं कई अर्थों में हमारे वैदिक साहित्य से मेल खाते हैं। यदि आपको ये वीडियो ठीक लगता है तो आप इसको आगे अपने साथियों तक ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि इस तरह के कई वीडियोस हम चाहेंगे कि भारत और वैदिक संस्कृति से जुड़े हुए आपके सामने रखें, जहां पर तथ्यात्मक रूप से आप जान पाएं कि हमारे वेदों में आखिर क्या लिखा हुआ है, हमारे स्क्रिप्चर्स में वो कौन सी बातें हैं जो आधुनिक विज्ञान से भी मेल खाती हैं या आधुनिक विज्ञान से बहुत पहले कौन सी बातें कह दी गई थी।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।